हेलो बच्चों, आज एक नई और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है आपके कोर्स से संबंधित। इस वर्ष 2021-22 के लिए आपका कोर्स कम कर दिया गया है। तो आज हम कक्षा नौवीं के कम किए गए पाठ्यक्रम की विषय वस्तु को देख लेंगे कि कक्षा नौवीं में कौन-कौन से पाठ कम कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर हम हर विषय का देख लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो दे रखा है वो पढ़ लेते हैं। तो यहाँ दे रखा है कि कोविड 19 के कारण हुए व्यवधान को ध्यान में रखते हुए हाई स्कूल हायर सेकेंडरी परीक्षा वर्ष 2021-22 हेतु पाठ्यक्रम विषय समिति एवं पाठ्यचर्या समिति के अनुमोदन उपरांत सभी विषयों के पाठ्यक्रम में कमी की गई है। कम किया गया पाठ्यक्रम कक्षावार एवं विषयवार निम्नानुसार है। तो हम देख लेते हैं कि सबसे पहले यहाँ पर हिंदी का दे रखा है। हिंदी में कौन-कौन से पाठ कम कर दिए गए हैं। कक्षा नौवीं हिंदी में कम किए गए पाठ्यक्रम की विषय वस्तु। तो नौवीं में क्षितिज में से और कृतिका में से क्या-क्या कम किया गया है। नौवीं में हिंदी की दो पुस्तकें हैं, क्षितिज भाग एक है और कृतिका भाग एक है। तो क्षितिज भाग एक के गद्य खंड में पाठ दो ल्हासा की ओर, जिसके लेखक है राहुल सांकृत्यायन, यह कम कर दिया गया। परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। ये कम किए गए पाठ्यक्रम की विषय वस्तु दे रखी है, तो यह पाठ परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद क्षितिज भाग एक गद्य खंड का ही पाठ चार सावले सपनों की याद, जिसके लेखक है जाबिर हुसैन, यह नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद पद्य खंड के चार पाठ है। पद्य खंड में पाठ दस वाक ललद्यत, इसकी लेखिका है। इसके बाद पाठ चौदह है चंद्रगहना से लौटती बेर, जिसके कवि हैं केदारनाथ अग्रवाल। और पद्य खंड में पाठ सोलह है यमराज की दिशा, चंद्रकांत देवताले द्वारा लिखा हुआ। पद्य खंड में पाठ सत्रह है बच्चे काम पर जा रहे हैं, राजेश जोशी की कविता है यह। और इसके बाद कृतिका, कृतिका में से एक पाठ कम कर दिया गया है। इस जल प्रलय में पाठ एक है, फणीश्वर नाथ रेणु का लिखा हुआ, यह नहीं पूछा जाएगा। तो आपका बहुत सारा कोर्स कम कर दिया गया है। गद्य खंड के दो पाठ एग्जाम में नहीं आएंगे, आपको नहीं पढ़ना है, इनके प्रश्नोत्तर याद नहीं करना है। पद्य खंड के चार पाठ है, पाठ दस, पाठ चौदह, पाठ सोलह और पाठ सत्रह। तो ये चार पाठ आपके कम कर दिए गए हैं पद्य में से, तो ये चार पाठ आपके एग्जाम में नहीं आएंगे। इसके बाद कृतिका में से पाठ एक कम कर दिया गया है फणीश्वरनाथ रेणु का, यह भी परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा। तो आपके लिए अब हिंदी बहुत आसान हो गई है क्योंकि कोर्स बहुत कम हो गया है। इसके बाद हम अगला विषय देखते हैं, तो कक्षा नौवीं का संस्कृत देख लेंगे। संस्कृत में कम किए गए पाठ्यक्रम की विषय वस्तु, तो संस्कृत शेमुषी भाग एक है आपके हिंदी में, और इसमें से अध्याय सात, दस और बारह तीन अध्याय कम कर दिए गए हैं। तो अध्याय सात है प्रत्यभिज्ञानम, ठीक है, पिछले साल भी यह कम किया गया था। इसके बाद पाठ दस जटायो शौर्यम, यह भी कम हो गया। और पाठ बारह वांगमन प्राण स्वरूपम, ये तीन पाठ अब परीक्षा में नहीं पूछे जाएंगे। संस्कृत में ये तीन पाठ आपको याद नहीं करने हैं। इसके बाद अंग्रेजी की विषय वस्तु देख लेते हैं, कौन-कौन से पाठ कम कर दिए गए हैं। तो अंग्रेजी में बिहाइव और मोमेंट्स नाम की आपकी दो बुक है। तो बिहाइव में से अध्याय जो है लेसन फाइव, सेवन और इलेवन, तो lesson five the snake and the mirror यह नहीं पूछा जाएगा। सेवन में है पैकिंग, यह नहीं पूछेंगे। और इलेवन जो है, इलेवन में इफ़ आई वेयर यू, यह नहीं पूछा जाएगा। तो ये तीन जो पार्ट यहाँ से कम कर दिए गए हैं आपके बिहाई में से। इसके बाद मोमेंट दे रखा, मोमेंट में से, अ, लेसन टू, थ्री, सिक्स, एट, नाइन और टेन, जिनके नाम है द एडवेंचर ऑफ टोटो और, अ, ईश्वरन द स्टोरी टेलर, ठीक है, weathering the storm in Erasma, a house is not a home, the accidental tourist, ठीक है, द एक्सीडेंट टूरिस्ट लिखा है, द बेगर, ये लेसन आपके मोमेंट्स में से नहीं पूछे जाएंगे, ये ये लेसन नहीं पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो बच्चे हैं वो पूछे जाएंगे। इसके बाद पोइट्री में से poem a legend of the Northland, the lake Isle of Innisfree, ये दो नहीं पूछे जाएंगे। पोयम में से दो पोयम नहीं आएगी, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ दे रखा है कोर्स आपके अंग्रेजी में कम किया गया पाठ्यक्रम है। यदि आपको इसके संबंध में, अ, फिर भी समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, तो उसके लिए फिर से अलग से वीडियो बना दिया जाएगा। जिनका उर्दू विषय है उसमें भी जो जो पार्ट कम कर दिए गए तो आप देख सकते हो। यहाँ पे उर्दू में से भी गद्य, गजल, कविता, कला में से जो जो कम कर दिए गए हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण विषय गणित में कौन-कौन से अध्याय कम कर दिए गए हैं। तो कक्षा नौवीं की गणित में अध्याय एक, अध्याय एक में एक दशमलव चार जो था अध्याय का भाग जो एक दशमलव चार प्रश्नावली थी, संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं का निरूपण यह नहीं पूछा जाएगा। इसके अलावा अध्याय एक के बाकी जो प्रश्नावली है उसमें से क्वेश्चन आएंगे। अध्याय चार, इसमें चार दशमलव चार दो चरों वाले रेखीय समीकरण का आवेग यह नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद अध्याय चार का चार दशमलव पाँच मतलब चार दशमलव चार, चार दशमलव पाँच दोनों नहीं आएंगे। एक एक्स अक्ष वाई अक्ष के समांतर रेखाओं के समीकरण यह नहीं आएगा। इसके बाद अध्याय पाँच यूक्लिड की ज्यामिति का परिचय यह नहीं पूछा जाएगा, पूरा ही अध्याय है यहाँ पर। इसके बाद अध्याय सात है, अध्याय सात में सात दशमलव पाँच और सात दशमलव छः ये दो नहीं पूछे जाएंगे। त्रिभुजों की सर्वांग समता के लिए कुछ और कसौटियाँ यह नहीं पूछेंगे और एक त्रिभुज में असमिका यह नहीं पूछा जाएगा।
इसके बाद जो है अध्याय आठ है, अध्याय आठ में से आठ दशमलव पाँच और आठ दशमलव छः ये दो भाग नहीं पूछेंगे। चतुर्भुज के समांतर चतुर्भुज होने के लिए एक अन्य प्रतिबंध और मध्य बिंदु प्रमेय दो भाग जो है नहीं पूछे जाएंगे। अध्याय दस में है दस दशमलव सात और दस दशमलव आठ में से यह दोनों नहीं आएंगे। एक वृत्त के चाप द्वारा अंतरिम कोण और चक्रीय चतुर्भुज ये दोनों भाग नहीं पूछे जाएंगे, मतलब दस दशमलव सात और दस दशमलव आठ वाली जो प्रश्नावली है आपके कोर्स में इस साल के लिए नहीं है। कोरोना के कारण समय कम होने के कारण यह आपके कोर्स से इस वर्ष के लिए हटा दिए गए हैं। इसके बाद अध्याय ग्यारह में ग्यारह दशमलव तीन नहीं पूछा जाएगा, त्रिभुजों की कुछ रचनाएं यह नहीं आएगा आपके एग्जाम में। इसके बाद अध्याय बारह में बारह दशमलव तीन चतुर्भुजों के क्षेत्रफल ज्ञात करने में हिरोन के सूत्र का अनुप्रयोग यह नहीं पूछा जाएगा। और अध्याय चौदह में चौदह दशमलव चार आंकड़ों का आलेखी निरूपण यह नहीं पूछा जाएगा। तो इस प्रकार आपके गणित में भी बहुत सा कोर्स कम हो चुका है। यदि आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा तो हम बुक में फिर बाद में देख लेंगे। इसके बाद विज्ञान, तो विज्ञान में कौन-कौन सा कोर्स या कौन-कौन से पाठ कम कर दिए गए हम देख लेते हैं। कम किए गए पाठ्यक्रम की विषय वस्तु विज्ञान में अध्याय एक में हमारे आसपास के पदार्थ एक दशमलव पाँच दशमलव एक वाला जो भाग है और वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक से अंत तक, तो इतना इतना नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। अध्याय एक जो है इसके बाकी वाला जो है वो पूछा जाएगा। तो हमारे आसपास के पदार्थ में से वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक से लेकर अंत तक का जो है वो कोर्स में नहीं आएगा। तो ये हम बुक में फिर एक बार और देखेंगे जब हम अलग-अलग विषय का अच्छे से समझाएंगे तब। इसके बाद अध्याय तीन है, अध्याय तीन में परमाणु व अणु तीन दशमलव पाँच यह अध्याय है और इसमें तीन दशमलव पाँच आणविक द्रव्यमान एवं मोल संकल्पना से अंत तक यह नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद अध्याय छः में ऊतक में छः दशमलव दो दो स्थायी ऊतक से तीन, इसके बाद अगला जो तीन तक है संयोजी ऊतक तक का भाग आपके कोर्स में इस वर्ष नहीं है। इसके बाद है अध्याय आठ में गति का ग्राफिक प्रदर्शन से अंत तक का भाग नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद अध्याय ग्यारह में कार्य तथा ऊर्जा, स्थिति ऊर्जा से लेकर अंत तक का भाग नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद अध्याय चौदह में प्राकृतिक संपदा, यह संपूर्ण भाग हटा दिया गया है, ठीक है, संपूर्ण भाग हटा दिया गया है। अध्याय चौदह पूरा हटा दिया गया है क्योंकि यहाँ संपूर्ण लिखा है। इसके बाद अध्याय पंद्रह खाद्य संसाधनों में सुधार में कुक्कुट पालन से अंत तक का भाग आपके कोर्स में नहीं है। इसके बाद हम देख लेते हैं कक्षा नौवीं का सामाजिक विज्ञान, इसमें कौन-कौन से पाठ हटा दिए गए हैं। तो इतिहास, सबसे पहले हम इतिहास में देखेंगे सामाजिक विज्ञान में। तो इतिहास में आपका अध्याय चार और पाँच वन्य समाज और उपनिवेशवाद, इसमें कम किए गए अध्याय विषय वस्तु का नाम दे रखा है। तो वन्य समाज और उपनिवेशवाद में दे रखा है जावा के जंगलों में हुए बदलाव, पेज क्रमांक तिरानवे से पंचानवे तक कम कर दिया गया है। इसके बाद आधुनिक विश्व में चरवाहे, जो कि अध्याय पाँच है, इसमें आपका अफ्रीका में चरवाहा जीवन पेज क्रमांक 108 से 114 तक का भाग समाप्त किया गया है, हटा दिया गया, बाकी का अध्याय आपके कोर्स में है। ठीक है, राजनीति में है अध्याय पाँच लोकतांत्रिक अधिभार, इसमें अधिकारों के बिना जीवन यह हटा दिया गया है, अधिकारों का बढ़ता दायरा भी आपके कोर्स में नहीं है। इसके बाद अध्याय जो एक है लोकतंत्र क्या और क्यों है, इसमें लोकतंत्र का बृहत्तर अर्थ हटा दिया गया है। और संविधान निर्माण वाले भाग में संविधान निर्माण वाला जो आपका अध्याय तीन है, इसमें दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक संविधान, भारत में चुनाव क्यों लोकतांत्रिक है, इस तरह का जो भाग है वह हटा दिया गया। बाकी अध्याय आपके कोर्स में है, पूरा अध्याय नहीं हटा है। इसके बाद अर्थशास्त्र में अध्याय चार भारत में खाद्य सुरक्षा, तो इसमें खाद्य असुरक्षित कौन, सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका, यह भाग हटा दिया गया है। इसके बाद भूगोल में जलवायु, तो जलवायु में से जलवायु नियंत्रण, वर्षा का वितरण और जनसंख्या में से जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया, व्यावसायिक संरचना, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति वाले भाग हटा दिए गए हैं। बाकी आपका कोर्स है। तो इस प्रकार यहाँ पे कौन-कौन से भाग हटा दिए गए हैं, तो कुछ विषयों में, कुछ विषयों में पूरा पाठ नहीं हटा दिया गया है। पूरा पाठ जैसे इतिहास, राजनीति, इनमें पूरा पाठ नहीं हटाया गया है, बल्कि इनके कुछ-कुछ भाग हटाए गए हैं। ठीक है, कुछ भाग हटा दिए गए, पूरे पाठ नहीं हटाए हैं। तो इसको अच्छे से समझ लेंगे हम। इसका हर विषय का अलग से वीडियो बना दिया जाएगा कि कौन से विषय में से कितना कितना भाग कम कर दिया गया है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं और दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए, परीक्षा की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।